Hello student, welcome back to my channel. तो ये lecture थर्ड है आपका असर्टिव सेंटेंस में चेंजेस का, reportedspeech का। जिसने नहीं देखा है नीचे डिस्क्रिप्शन पे वन और टू lecture भी दिए गए हैं, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो आज हमारे जो इसकी लास्ट स्लाइड होने वाली है, इसके कुछ रूल्स बचे हुए हैं, वो हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए देखिए, पहला रूल क्या कहता है, सेवेंथ रूल हमसे कि if in reportedspeech these words are there, यानी कि जो अगर आपके reportedspeech में क्या होता है, ये इस तरीके के शब्द हो, किस तरीके के, देखिए आगे दिया है oh well you see okay. अगर आपके पास reportedspeech में इस तरीके के शब्द आपको मिलते हैं तो आपको क्या करना है, जब भी आप उसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो आपको इनको रिमूव करना है, क्योंकि जब आप इसे रिमूव करते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता जो वो कहना चाह रहा है। जैसे सेंटेंस देखिए क्या कहा गया है हमसे कि she said well Pankaj you have done this work. तो वेल एक शब्द दिया गया है जो मैंने आपको भी बताया कि इसके हिसाब से क्या करना है, हमें रिमूव करना है जब भी हम इसे कन्वर्ट करेंगे। तो she said ये हट जाएगा, पंकज सेड है आपका, ये हटते हैं क्या बनता है, दैट में कन्वर्ट होता है रिपोर्टेड। और ही किसके हिसाब से चेंज होगा, ही आपके ऑब्जेक्ट, यानी जब यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, जिसने ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट वाला कन्वर्जन नहीं देखा है कि ऐसे चेंज होता है, वो भी पिछली स्लाइड्स में प्लेलिस्ट में ज़रूर देखिएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। She said Pankaj that he had done this convert होता है एडवर्ब में, चेंज ऑफ एडवर्ब में हमने अच्छे से पढ़ा है। This convert हो गया आपका दैट में और उसका मतलब वही रहा, यानी कि आपका सब्जेक्ट के हिसाब से आपका ये चेंज हो गया पास्ट में और ही के साथ हैड आ गया past simple. Basically past perfect का रूल ही होता है हैड we three. यहाँ पे आपका प्रेजेंट परफेक्ट था आपके पास you have done, done we का थर्ड फॉर्म है डू का, do did done. तो she said Pankaj that he had done that work, यानी कि अगर हमारे पास reportedspeech में इस तरीके के शब्द आएंगे oh well you see okay, तो हमें क्या करना है, हमें इन्हें रिमूव करना है और हमें किस तरीके से चेंजेस करने हैं वो हमने सीख लिया है। नेक्स्ट रूल देखिए स्टूडेंट क्या कहता है कि अगर if in reportedspeech there are two assertive sentences, अब देखिए अभी तक तो हम एक एक कर रहे थे, लेकिन अगर किसी रूल में किसी सेंटेंस में आपके पास दो असर्टिव सेंटेंस आ जाते हैं तब आप उन्हें कैसे ऐड करेंगे, उन्हें आप ऐड करोगे इन तीन शब्दों से, एंड, फर्दर और एडेड। इन तीन शब्दों से आप अपने दो असर्टिव सेंटेंसेस को ऐड करोगे। तो देखिए आप कैसे चेंज करेंगे। The emperor said, example की मदद से समझते हैं। सम्राट क्या कहता है कि my wife is beautiful and laborious, ये दोनों एडजेक्टिव हैं आपके, हार्ड वर्किंग ब्यूटीफुल एक तरीके से। I will visit the Taj Mahal, तो दो सेंटेंस कह रहे हैं, एक तो हो गया भैया मेरी बीवी बहुत सुंदर है, बहुत हार्ड वर्किंग अगर हम बात करें, और सेकंड क्या है, I will visit the Taj Mahal, यानी कि हमारे पास यहाँ पे दो असर्टिव सेंटेंसेस दिए गए हैं। पहला कौन सा हो गया, ब्यूटीफुल वाला, दूसरा ताजमहल वाला। तो जब आप इसे कन्वर्ट करोगे तो देखिए किस तरीके से कन्वर्ट होगा। The emperor said that ये कन्वर्ट हो गया दैट में। हिज वाइफ किसकी भैया, इसकी वाइफ क्या है, इज कन्वर्ट हो गया, पास्ट हो रहा है इज वॉज में। ब्यूटीफुल एंड लेबोरियस, ये भी यहाँ पे मेंशन होगा, ये आप ये थोड़ा स्किप हो गया है। एंड से हमने देखा कि कैसे ऐड होने वाले, एंड फर्दर और एडेड से। एंड ही वुड, यहाँ फिर से किसके लिए ही रिनोट हो रहा है, आपके एम्परर के लिए। ही वुड, विल कन्वर्ट हो गया वुड में क्योंकि आई है, आई सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है इसके। And he would visit the Taj Mahal. तो हमने देखा कि अगर हमारे पास भैया दो असर्टिव सेंटेंस आ रहे हैं तो आप उनको किन शब्दों से ऐड करोगे, ऐड, फर्दर और एडेड से। तो ये थे रूल सेवन और एट। नेक्स्ट रूल समझते हैं हम अपना। देखिए if in reported speech welcome, farewell kind of word show और good morning, evening, night, noon, then it will change like this. यानी कि अगर बात करें कि हमारे reportedspeech में इस तरीके के शब्द आते हैं, आपके किस तरीके के हो गए, जैसे कि गुड मॉर्निंग हो गया या कोई वेलकम शब्द आ गया, कोई फेयरवेल वाला शब्द आ गया, यानी कि जो किसी चीज़ को आपको बताते हैं तब वो किस तरीके से चेंज होंगे। यहाँ पे देखिए हमारे रिपोर्टिंग वर्ब किस तरीके से बदल रहे हैं। से है बिड में, विश में, सेज है बिड्स, विशेस में, सेट टू है बेड और विश्ड में। यानी कि जब आप उन्हें विश करेंगे एक तरीके से विश में हो गया तो आपका से जो है विश में कन्वर्ट हो जाएगा। मना करेंगे किसी चीज़ के सेंस में तो बिड का सेंस हो जाएगा। कैसे एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं with the help of step by step. देखिए पहला स्टेप हमारा क्या कहता है कि भैया जो सब्जेक्ट है रिपोर्टिंग वर्ब का, यानी कि रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के बाद क्या लगने वाला है, ये जो आपका bid, bids, bade, wish, wishes, wished है। तो पहला स्टेप तो आपको ये करना है कि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद आपको क्या लगाना है, आपको ये वर्ब्स लगाने, यानी कि वर्ड लगाने हुए हैं। उसके बाद स्टेप टू कहता है कि भैया इसके बाद आपकी रिपोर्टिंग वर्ब आएगी, यानी कि जो आप लिख रहे हो इसके बाद रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट आएगा। अगर एक तरीके से हम बात करें after this object of reporting verb का, कैसे, स्टेप थ्री भी देख लो यहाँ पे। स्टेप थ्री क्या कहता है, इसके बाद गुड मॉर्निंग के या good afternoon, good noon, good evening, इन तरीके के शब्द आएँगे। यानी कि भाई पहले तो आपको रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के बाद ये लिखने हैं अकॉर्डिंग टू योर सेंटेंस, उसके बाद रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आपका ये गुड मॉर्निंग वगैरह ये सब आएगा। कैसे देखिए, my classmate said to me good morning, you have finished your homework. तो my classmate said to convert हो गया विश्ड में, रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट आ गया, यानी कि आपका सब्जेक्ट, आपका वर्ब जो बदला है इसके हिसाब से, फिर रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट, फिर गुड मॉर्निंग, फिर एंड, यानी कि इसके बाद शुरू होगा आपका एंड, या आप इसमें सिंपल एंड नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा। तो यहाँ से एंड हम स्किप कर देते हैं क्योंकि एंड का भी इसमें कोई यूज़ नहीं है। तो my classmate wished me good morning, said that क्या करा उसने, उन्हें विश करा। एंड हम देंगे क्योंकि देखिए मैंने अभी यहाँ पे इसलिए हटाया क्योंकि आपको एक चीज़ समझनी स्टूडेंट, हम दो सेंटेंस ऐसे लगेगा the classmate wish the good morning said that, ये एक अटपटा है, तो इस तरीके से इनको ऐड करने के लिए एंड का होना ज़रूरी होता है। तो my classmate wished me good morning and said that I had finish my homework, यानी कि एक तरीके से क्लासमेट ने क्या पूछा कि गुड मॉर्निंग, मतलब एक तरीके से तुमने क्या अपना काम खत्म कर लिया है। तो यहाँ पे उसको इनडायरेक्ट वे में हमने कैसे कर दिया कि मेरे क्लासमेट ने मुझे विश करा और क्या पूछा कि क्या मैंने अपना काम कर लिया, यानी कि I had finished my homework. So ये था हमारा यहाँ पे सेंटेंस जो हमने चेंज करा है। अगर हमारे reportedspeech में इस तरीके के शब्द होते हैं, welcome वाले, फेयरवेल वाले या गुड मॉर्निंग, तो हम उन्हें किस तरह से चेंज करेंगे स्टेप बाय स्टेप। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो सो that आपको इसमें कन्फ्यूजन ना हो। अब हम बात करते हैं हमारे स्लाइड के लास्ट रूल की, तो चलिए वो भी डिस्कस कर लेते हैं। Rule 10, reporting verb is used at the end of sentence but while making indirect speech it will be writing in starting. यानी कि अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो कहाँ लिखा हुआ है, किसी भी वाक्य के अंत में लिखा हुआ है, यानी कि ये समझ लीजिए आपका रिपोर्टिंग वर्ब एंड में लिखा हुआ है। तो जब हम इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बनाएंगे, यानी कि जब इसे कन्वर्ट करेंगे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में, तो ये हमेशा शुरुआत में ही लिखा जाएगा। ये नहीं कि आपने इसको कन्वर्ट कर दिया और पीछे से लिख रहे हो, नहीं, वो आपका कल माना जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखना है, जैसे he has gone to the office, ये आपका सेंटेंस है और रिपोर्टिंग वर्ब ये हो गया, reportedspeech ही हो गया, अंदर वाला स्पीच होता है, बाहर वाला वर्ब होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये कैसे कन्वर्ट होगा, वैसे ही कन्वर्ट होगा, सारे रूल्स वैसे ही लगेंगे, बस ध्यान में ये रखना है कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर लास्ट में है तो वो स्टार्टिंग में चला जाएगा, बाकी पूरा एज इट चेंजेस करने हैं। He said that he had gone to the office, has gone था, प्रेजेंट परफेक्ट था, तो किसमें कन्वर्ट हो गया, पास्ट परफेक्ट में। नेक्स्ट देखिए, I shall write a letter tomorrow said Vivek, last में दिया है रिपोर्टिंग वर्ब विवेक सेड, या अगर हम इसे स्टार्टिंग में करते तो यहाँ पे कैसे कन्वर्ट हो जाएगा, Vivek said that that he would write, will के जो आपका था शैल, आई शैल, जिसने सिंपल फ्यूचर के रूल नहीं पढ़े हैं या विल शैल के रूल नहीं पढ़े हैं, नीचे प्लेलिस्ट पे टेंस दिया है, देख लीजिएगा ध्यान से। तो आपका ही के साथ आपका विल के हिसाब से वुड कन्वर्ट हो जाएगा। तो Vivek said that he would write a letter tomorrow, adverb के हिसाब से किसमें चेंज हो जाता है, नेक्स्ट डे में या फॉलोइंग डे में। तो Vivek said that he would write a letter the next day. Next देखिए, you are a good student the teacher said to me because you have won the first prize. तो ये कैसे कन्वर्ट हो रहा है, आपका रिपोर्टिंग वर्ब बीच में दिया या एंड में दिया, अगर एक तरीके से ले तो इसे स्टार्टिंग में लिखना है। The teacher told me, said to convert हो गया आपका टोल्ड में। The teacher told me that I was a good student because I had won the first prize. तो यहाँ पे कुछ और नहीं बदलेगा, यानी कि सब चेंजेस वैसे ही चलते हुए आएंगे। बस ध्यान आपको ये रखना है स्टूडेंट की रिपोर्टिंग वर्ब वो आपकी स्टार्टिंग में आएगी। तो ये था हमारा lecture थर्ड आपका, यानी कि अगर हम बात करें Part3 lecture, इसको 10 काउंट करेंगे किसका, हमारे reportedspeech का, असर्टिव सेंटेंस में चेंजेस का। लेक्चर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सबसे इम्पोर्टेंट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।